भाई अगर आप ये वीडियो ये सोच के देख रहे हैं कि मैं आपको कोई रॉकेट साइंस बताने वाला हूँ जिसकी वजह से आपका चैनल रातों रात Grow हो जाएगा, तो इस वीडियो को यहीं पे स्किप कर दो, क्योंकि ये वीडियो आपके लिए नहीं है। ये वीडियो उन्हीं यूट्यूबर्स के लिए है, उन्हीं क्रिएटर्स के लिए है जो youtube पे प्रोफेशनल तरीके से अपने चैनल को Grow करना चाहते हैं और youtube से पैसे कमाना चाहते हैं। दोस्तों यूट्यूबिंग के बारे में एक बहुत बड़ी भ्रम फैली हुई है लोगों के अंदर, पता है क्या? youtube पे वीडियोस डालो पैसे कमाओ। ये बात सही है कि आप youtube पे वीडियोस डाल के पैसे कमा सकते हैं, लेकिन जब वही लोग youtube के ऊपर काम करना शुरू करते हैं तब उन्हें पता चलता है कि भाई youtube पे तो बहुत मेहनत है। एक दो महीने कुछ उल्टी सीधी वीडियोस अपलोड करते हैं और फिर अपना बोरिया बिस्तर समेट के चले जाते हैं और पता है क्या बोलते हैं कि मेरा चैनल तो Grow ही नहीं कर रहा है। YouTube Channel कैसे Grow हो, इससे रिलेटेड जब आप youtube पे सर्च करेंगे तो आपको बहुत सारे ऐसे प्रवचन करते हुए यूट्यूबर मिल जाएंगे जो आपको ये बताएंगे कि ये सेटिंग अप्लाई करो आपका चैनल एक महीने में Grow हो जाएगा, ये tips आप अप्लाई करो दस महीने में आपका चैनल रॉकेट्स हो जाएगा। कमाल है यार, कहाँ से लाते हो ये सब tips? ये सारी tips जब आपको पता थी तो आपको अपना चैनल Grow करने में इतना टाइम क्यों लग गया? आपने अपना चैनल दस दिन में रॉकेट क्यों नहीं बना दिया? एक महीने में आपने अपना चैनल क्यों नहीं Grow कर लिया? आपने तो अपने चैनल को Grow करने में दो से चार साल लगा दिया और दूसरे को प्रवचन दे रहे हो भाई कि एक महीने में आप Grow कर लोगे, दस महीने में Grow कर लोगे। नए क्रिएटर्स को तुम लोग यार इतनी उल्टी सीधी चीज़ें समझा रहे हो कि वो खुद बेचारा काम करना भूल के सेटिंग अप्लाई करने में ही लगा रह जाता है। चौबीस घंटा वो tips ही ढूंढता रहता है कि कैसे हम अपने चैनल को रॉकेट बना लें, अपने कंटेंट के ऊपर वो फोकस ही नहीं कर पाता है। ये सिर्फ उन छुछेरे यूट्यूबर्स की वजह से नए यूट्यूबर्स में से बहुत सारे ऐसे यूट्यूबर्स हैं जो Grow नहीं कर पा रहे हैं, सिर्फ सेटिंग्स अप्लाई करते ही रह जा रहे हैं। यार मैं भाई आपको बता रहा हूँ, ऐसी कोई भी रॉकेट साइंस नहीं है जो आपके चैनल को एक से दो महीने में रॉकेट बना दे, आपके चैनल को Grow कर दे, आपके चैनल के ऊपर मिलियन सब्सक्राइबर आ जाए, आपके वीडियोस पे मिलियंस व्यू आने लगे। ये सारी चीज़ें स्टेप बाय स्टेप ही होता है, बाकी ऐसा कोई सेटिंग नहीं है जिसे आप अप्लाई करके अपने चैनल को Grow कर सकते हो। अगर वो चीज़ें होती, वो सारी tips होती तो youtube आपको खुद बताता कि ये tips अप्लाई करो, वो tips अप्लाई करो। जो प्रैक्टिकली tips हैं वो youtube आपको रिकमेंड करता है youtube स्टूडियो के अंदर कि ये tips आप अप्लाई करो, अपने चैनल को आप Grow कर सकते हो। इसलिए अगर आपको प्रैक्टिकली अपने चैनल को Grow करना है तो जो चीज़ें मैं बताने वाला हूँ इसे ध्यान से सुनो। अगर आपको एक बार में समझ में नहीं आए तो इस वीडियो को रिपीट करके एक बार, दो बार, तीन बार, जितनी बार में आपको समझ में आए उतनी बार आप इस वीडियो को देख के ये चीज़ें समझो, इस पे ध्यान दो, फोकस करो मेरे भाई।
तभी आप प्रैक्टिकली अपने चैनल को Grow कर सकते हो। नंबर वन, सबसे पहले अपने ऑडियंस को समझो कि आपके ऑडियंस कौन लोग हैं, आपके ऑडियंस कितनी परसेंट है youtube के ऊपर। अगर आपका टेक चैनल है तो टेक चैनल के 20 से लेकर के 25% ऑडियंस है youtube के ऊपर। लेकिन वहीं अगर आपका इंटरटेनमेंट का चैनल है तो इंटरटेनमेंट के चैनल में 70% से लेकर के 80% के ऑडियंस youtube पे मौजूद हैं। तो आप अगर इस केस में दोनों चैनल को, दोनों कैटेगरी के चैनल को कंपेयर करोगे तो क्या ये कंपेयर होने वाला है? टेक चैनल और इंटरटेनमेंट का चैनल कभी कंपेयर होगा? नहीं होगा, क्योंकि इंटरटेनमेंट कैटेगरी की रीच बहुत ज़्यादा है और टेक कैटेगरी की रीच बहुत कम है इंटरटेनमेंट के मुकाबले में। तो आप दोनों को कंपेयर नहीं कर सकते। अगर किसी का इंटरटेनमेंट चैनल जल्दी Grow कर रहा है तो उसकी ऑडियंस भी तो ज़्यादा है। आपका टेक कैटेगरी का चैनल है तो टेक कैटेगरी का चैनल थोड़ा स्लो Grow होगा, क्योंकि टेक कैटेगरी की ऑडियंस उतनी नहीं है। तो सबसे पहले आपको अपने ऑडियंस को समझना है। जिस भी कैटेगरी में आप वीडियोस बनाते हो आप अपने ऑडियंस को समझें। नंबर टू, जिस कैटेगरी में भी आप वीडियोस बना रहे हैं उस कैटेगरी के बड़े क्रिएटर्स को फॉलो करें। जिस तरीके से वो वीडियोस को बना रहे हैं उनकी वीडियोस बनाने के तरीका को देखें, किस तरीके से वो अपने ऑडियंस को समझा रहे हैं उस तरीके को आप फॉलो करें, उनकी नकल करें। मैं ये नहीं कर रहा हूँ कि उनकी वीडियोस को ही आप कॉपी कर लीजिए, आप उनकी वीडियोस को देखिए, उनके तरीके को सीखिए और कंटेंट आप अपने हिसाब से बनाइए। अगर आप इंटरटेनमेंट के चैनल में हैं तो इंटरटेनमेंट के क्रिएटर्स को फॉलो कीजिए कि वो किस तरीके से ऑडियंस का इंटरटेन कर रहे हैं। अगर न्यूज़ की कैटेगरी में आपका चैनल है तो आप बड़े-बड़े एंकर्स को फॉलो कर सकते हैं कि किस तरीके से वो कैमरे के सामने आके न्यूज़ को पढ़ रहे हैं, रीडिंग किस तरीके से कर रहे हैं, उनका अट्रैक्शन क्या है। ये सारी चीज़ें आपको अपने कैटेगरी के अंदर बड़े क्रिएटर्स को फॉलो करने से सीखने को मिलेगी। तो आप पहले अपने कैटेगरी के अंदर बड़े क्रिएटर्स को फॉलो करें ये सारी चीज़ें सीखने के लिए, तभी आप अपने चैनल को Grow कर सकते हैं, अपने कंटेंट के अंदर इम्प्रूवमेंट ला सकते हैं। तो मेरे भाई यही प्रैक्टिकल तरीका होता है youtube के ऊपर Grow करने का। वो दिन दूर नहीं होगा जब आप भी उस तरीके की वीडियोस बना के उन बड़े क्रिएटर्स की तरह वीडियोस बना के अपने ऑडियंस को डिलीवर करेंगे। इसलिए अपने कैटेगरी के अंदर बड़े क्रिएटर्स को आप ज़रूर फॉलो करें। इसका सबसे बड़ा बेनिफिट ये होगा कि आपको उनसे नई नई चीज़ें सीखने को मिलेंगी। नंबर थ्री, आपको जो रूल फॉलो करनी है youtube के ऊपर अपने चैनल को प्रैक्टिकली Grow करने के लिए, कंसिस्टेंसी प्लस क्वालिटी, यानी कि आपको कंसिस्टेंसी भी मेंटेन रखनी है कि हफ्ते में आपको इतनी वीडियोस डालनी है, महीने में आपको इतनी वीडियोस डालनी है। चाहे आप एक वीडियो डालें या पांच वीडियो डालें, इससे कोई मतलब नहीं है, लेकिन वो कंसिस्टेंसी आपको रेगुलर फॉलो करनी है। इसके साथ ही आपको अपने कंटेंट के अंदर day by day quality improve करनी है। ऐसा नहीं कि एक सेटिंग आपको मिल गया, एक टेम्पलेट आपको मिल गया और उसी टेम्पलेट के ऊपर आप वीडियोज़ बनाते जा रहे हैं। ये बिल्कुल भी नहीं करना है। डे बाय डे आपको अपने कंटेंट के अंदर इम्प्रूवमेंट लानी है। तो दोस्तों यही सारा प्रैक्टिकली तरीका है जिससे कि आप youtube के ऊपर अपने चैनल को प्रैक्टिकली Grow कर सकते हैं। इसलिए मेरे भाई मैं आपको बता रहा हूँ, उन छिछोरे जैसे यूट्यूबर्स को आप बिल्कुल भी फॉलो नहीं करें जो आपको इस तरीके की tips बताते हैं कि 10 दिन के अंदर आपका चैनल Grow हो जाएगा, एक महीने के अंदर चैनल आपका Grow हो जाएगा। उन यूट्यूबर्स को आपको बिल्कुल भी फॉलो नहीं करना है। आप वो वीडियोस देखने के बजाय, वो tips अप्लाई करने के बजाय आप अपने कंटेंट पे फोकस करें, तभी आप अपने चैनल को प्रैक्टिकली Grow कर सकते हैं। तो दोस्तों आशा करता हूं कि ये वीडियो आपको हेल्पफुल लगी होगी और इससे आपने सही तरीके से समझ लिया होगा कि youtube के ऊपर प्रैक्टिकली किस तरीके से आप अपने चैनल को Grow कर सकते हैं। वीडियो अगर अच्छी लगी हो तो इसे लाइक करें, शेयर करें। वीडियो अगर अच्छी नहीं लगी हो तो इसे डिसलाइक करें। आपका इस बारे में क्या ख्याल है, इस टॉपिक के ऊपर आप क्या सोचते हैं, नीचे हमें comment करके ज़रूर बताएं। इस तरीके की वीडियोस अगर आप फ्यूचर में और भी देखना चाहते हैं तो आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं, साथ ही नोटिफिकेशन को भी ऑन कर सकते हैं ताकि आपको हमारी वीडियोस की नोटिफिकेशन रेगुलर मिलती रहे। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में किसी नई टॉपिक के साथ। जय हिंद।